हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद, हिंद की जय। मैं jitesh parashar, physics faculty Mukherjee Nagar Delhi से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Nostrum Study Point पर। नोस्ट्रम जिसका मतलब है रामबाण, एक की टू सक्सेस। इसी नोस्ट्रम की सीरीज में मैं अब तक आपको एक पोर्शन करा चुका हूं, एक चैप्टर करा चुका हूं, जो एक यूनिट है, यूनिट एंड डायमेंशन। जी आप समझ गए होंगे, यस सर। इसी में अब एक नया सेगमेंट, क्योंकि बच्चों की थोड़ी डिमांड थी कि सर एक नया पार्ट लाया जाए, और उसी पार्ट के साथ मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आज से। कौन सा चैप्टर, देखिए इधर ध्यान दीजिए। एक पार्ट आपका आता है physics के अंदर, most important part, states of matter. अगर मैं बात करूं तो पूरी इलेवेंथ का, पूरी कंप्लीट इलेवेंथ का, जिसे बैकबोन कहा जाता है या यूं कहो पूरी इलेवेंथ की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है, वो है जनरल PROPERTIES OF MATTER, पदार्थों के सामान्य गुण, जिसमें तीनों चीज आती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। अब हम इस टॉपिक का स्टार्टिंग करेंगे, जिस टॉपिक में अच्छे अच्छे टॉपिक आएंगे। विस्कोसिटी क्या है, सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव क्या है, बाबा बर्नौली क्या है, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट इसमें रहेंगे आपके। और इसी क्लास में हम आपके लिए कराता रहूंगा सॉलिड, लिक्विड, गैस के बारे में डिस्कशन करेंगे। मैं उम्मीद कर रहा हूं तुम समझ पा रहे होंगे। जैसे ट्वेल्थ का सबसे बड़ा मेजर पार्ट होता है ऑप्टिक्स, ऐसे ही इलेवेंथ का सबसे बड़ा मेजर पार्ट होता है general properties of solid, liquid and gas. इसी के साथ मैं आपको यह बताना चाहूंगा, देखिए, देखो जब हम स्टार्ट करते हैं general properties, general properties of, of matter. Matter का मतलब होता है बेटा पदार्थ। अजी हिंदी मीडियम ऐसा कहता है पदार्थों के सामान्य गुण, पदार्थों के सामान्य गुण। अच्छा बच्चे, जब हम इसको डिस्कस करते हैं तो ये तीन तरह से स्प्लिट होता है, यहां तीन तरह से ये स्प्लिट होता है और किस तरह से डिवाइड होता है देखिए। एक होता है सॉलिड, एक होता है लिक्विड और एक होता है बच्चे गैस। तीन अवस्थाएं होती हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। इसे कहते हैं जी ठोस, द्रव्य और गैस। वैसे पता है प्लाज्मा भी फोर्थ फॉर्म होती है मैटर की, प्लाज्मा फोर्थ फॉर्म बोला जाता है उसे। इसी के साथ साथ देखो इसे क्या कहेंगे जी, सॉलिड, और इसे क्या कहेंगे, L I Q U I D, liquid, और बेटा गैस।
क्या तुम इतनी बात समझ गए? यस सर। अब जो ये लिक्विड है, ये जनरल इंट्रोडक्शन है, ध्यान सुनना। ये जो लिक्विड है, ये लिक्विड फिर से दो टाइप्स का होता है। एक होता है हाइड्रो, हाइड्रोस्टैटिक और एक होता है बच्चे हाइड्रोडायनेमिक। हाइड्रोडायनेमिक। देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, हाइड्रो वर्ड कभी भी कहीं भी आ जाए तो हाइड्रो का मतलब पानी से होता है, तो ये मतलब लिक्विड बन गया। स्टैटिक का मतलब होता है स्थैतिक, स्थैतिक मतलब रेस्ट। क्या? रेस्ट। जब मैं तुम्हें ये यूनिट पढ़ाऊंगा ना हाइड्रोस्टैटिक वाली, तुम देखोगे कि तुम्हें पानी रेस्ट में ही नजर आएगा। जैसे जिक्र करते हैं हम बाबा पास्कल का, याद है ना? हाँ, पास्कल एक टब के अंदर पानी भरा हुआ होगा। तो जब भी हम ज्यादातर जिक्र करेंगे बेटा, अगर वो पानी, अगर वो फ्लूइड, अगर वो रेस्ट में है तो वो हाइड्रोस्टैटिक का पार्ट है। और अगर वही चीज मोशन में है, जैसा बाबा बर्नौली ने कहा, समझ रहे हो, अगर किसी पाइप में से पानी चल रहा है, अगर वही चीज बेटा फ्लो कर रही है या यूं कहो मोशन में है, गति में है, ऐसे को हम बोलते हैं हाइड्रोडायनेमिक। अब शायद तुम समझ गए होंगे, जनरल प्रॉपर्टीज को तीन हिस्सों में तोड़ा जाता है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सॉलिड का, फिर करेंगे लिक्विड का। लिक्विड में भी दो तरह से, एक हाइड्रोस्टैटिक और एक हाइड्रोडायनेमिक, और तीसरा होगा बेटा इसका जिक्र गैसेस का। बोलो क्लियर है? जी सर। एक एक टॉपिक लेंगे बड़े प्यार से। जनरली हम सॉलिड की बात करें तो सॉलिड कुछ ऐसे क्लोजली पैक होते हैं, ये रिजिड होते हैं। रिजिड का मतलब थोड़ा सा आप कह सकते हो बहुत ठोस होते हैं, जो अपनी शेप साइज पोजीशन चेंज नहीं करते। जैसे मुझे एक बात बताओ, क्या ये मार्कर रिजिड है कि नॉन रिजिड है? सर रिजिड है भाई। अब मुझे एक बात बताओ, मैं किसी पेपर की लिया, जैसे ये पेपर लिया, देखो ये देखो, क्या ये रिजिड है? नो सर। अरे ये इसके मॉलिक्यूल्स आपस में मतलब एक डेफिनेट शेप नहीं है जिसकी, तो ये देखो क्या ये रिजिड है? नो सर। ऐसे कर सकते हो? नो सर। तो ये क्या है? ये रिजिड है। और वो क्या था? वो नॉन रिजिड था। अच्छा, तो आप समझ गए सॉलिड क्या है, रिजिड है, रिजिड, ठीक है बेटा। यस सर, हिंदी मीडियम इसे दृढ़ के नाम से जानता है। ये नॉट रिजिड, रिजिड नहीं होते, ये नॉट रिजिड, ये भी रिजिड नहीं होते। अब कोई आदमी सशक्त है, कठोर है, अपनी बात पे अड़िग हुआ है, तो पता क्या कहते हैं, अरे यार रिजिड हो रहे हो भाई, बंदा बड़ा रिजिड है।
अरे यार वो रिजिड नहीं है, समझ रहे, वो पिघल जाता पानी की तरह। ऐसी शेप जो फिक्स होती है इसकी, इसकी नो शेप, कोई शेप नहीं होती इसकी भी, पढ़ लोगे। फिक्स वॉल्यूम होता, फिक्स वॉल्यूम इसका होता है, लेकिन नो फिक्स वॉल्यूम किसका, गैस का। ये क्या की जाती है, स्क्वेच की जा सकती है, कैन नॉट, कैन नॉट, और ये कैन भी करी जा सकती है। और इन्हीं के साथ सॉलिड लिक्विड गैस में अब जो मैं अगली क्लास में डिस्कस करूंगा बेटा, वो ये वाला पार्ट होगा सॉलिड का, मोस्ट इंपोर्टेंट। तो मेरा ये इंट्रोडक्शन तरीका, कहने का तरीका समझ रहे होंगे कि सर जनरल प्रॉपर्टी जब आप पढ़ाओगे तो पहले सॉलिड के बारे में, फिर लिक्विड के बारे में, लिक्विड फिर से दो प्रकार का, और फिर होगा गैस का डिस्कस। मजा आएगा, आनंद आएगा। इसी के साथ साथ मैं बता देता हूं, ऐसा बच्चा जो प्लस पर क्लासेस लेना चाहता है ले सकता है, और ऐसा बच्चा जो अनअकैडमी पर बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री क्लासेस देखना चाहता है तो जितेश कुमार के नाम से मेरी प्रोफाइल दिखाई देगी। मेरा पूरा नाम jitesh parashar। आप जाएं और अनअकैडमी पर जब फॉलो करोगे तो फ्री क्लास होती है बेटा नाइन पी एम मुगली गुट्टी 555, आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हो, कोई चार्ज नहीं है। ऐसा बच्चा जो चाहता सर मैं कॉन्सेप्ट बैचेस और प्रैक्टिस बैच भी चाहता हूं, जैसे उसे Navy का गोदावरी बैच मिलेगा, क्लियर है, तो उसे अनअकैडमी से डाउनलोड करके उसे रेफरल कोड लगाना पड़ता है, वो है जे पी पी टेन लाइव। इस कोड का इस्तेमाल करने से आपको 10% एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। 23 फरवरी से स्टार्ट होगा, मैं इसमें 28 फरवरी से क्लासेस कंटिन्यू कर दूंगा 7 अप्रैल तक लगातार, ठीक है। मेरा नाम, पूरा नाम jitesh parashar, आपके देसी गुरुजी। मिलेंगे आपको इसी बैच में। और ये जो मैं कराने जा रहा हूं Nostrum Study Point पर, ये आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री रहेगा, ठीक है जी। Nostrum Study Point का मतलब है रामबान, जो बिल्कुल आपके लिए फ्री है। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें। ओके, शाबाश, क्या बात, आपको ढेर सारा प्यार और आपके माता-पिता को नमस्कार। जय हिंद बेटा।